हलो गाईजे, वेलकम टू यूट्यूब चैनल वेफसाइट हिंदी आज के बिल्यों बात करूँगा कि सी भी फाइनेंस करने वाली कमपनी का लोन कैसे भरें यदि आप कहीं से लोन ले चुके हैं या मुबाइल लोन पर ले चुके हैं तो असानी से पेटियम का इस्तेमाल करके बिना एक्स्टा चार्ज के आप लोन इमाउंट भर सकते हैं यहां पर दिखिए समसंग फिनाइंस के दुआरा 3712 रुपे लोन हमें भुक्तान करना है यह आटो डेबीट है लेकिन फिर भी मैं पेटियम से भुक्तान कर रहा हूं बीना एक्स्टा चार्ज दिये लोन भुक्तान करने के लिए आपके पास फिनाइंस कंपनी का नाम और यहां पर लोन आइड दिया हुआ है यहां आपके पास होना चाहिए इसके बाद आपको सबसे पहले पेटियम ओपिन कर लेना है तो मैं पेटियम ओपिन कर लेता हूँ यहां पर दिखिए मैं पेटियम ओपिन कर लिया हूँ उपर में आना है दिखिए सर्च बोक्स दिया हुआ है यहां पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको company का नाम सर्च करना है जैसे LIS की हुआ, DMI हुआ जिस finance company से loan लिये हैं उसका नाम दर्ज करें यहाँ पर दिखिए DMI दर्ज किया तो DMI finance loan, loan bill यहाँ पर आग गया इस पर मैं क्लिक करता हूँ क्लिक करने के बाद इस तरह का interface open हो जाता है यहाँ पर दिखिए loan account number दिया हुआ है यहाँ पर मैं paste कर देता हूँ आप अपने अनुसार दर्ज भी कर सकते हैं paste करने के बाद यहाँ पर दिखिए प्रोसिट बटन पर क्लिक करता हूँ क्लिक करने के बाद दिखिए amount यहाँ पर दिखा दे रहा है 3712 रुपे हमें भुकतान करने होंगे यहाँ पर दिखिए परोसिट टूपे 3712 रुपे दिखाई दे रहा है यदि आप offer का लाब लेना चाहते हैं तो apply cashback offer के बटन पर चाहते हैं यहाँ पर मैं estate bank of india select कर लेता हूँ आगे बढ़ने के लिए pay button पर क्लिक करता हूँ यहाँ पर दिखिए pay button है यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ इसके बाद यहाँ पर code डाल देना है जो भी आपका API code है आप दर्ज करें code दर्ज करने के बाद यहाँ पर payment successful हो जाएगा अब देख सकते हैं यहाँ पर payment successful हो चुका है यह my payment successful future reference के लिए आप इसका screen source रख सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो like करें शेयर करें और इसी तरह से वीडियो पराप्त करने के लिए website हिंदी चैनल को subscribe करें मिलते हैं नहीं वीडियो में धनिवाद